दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं कि अगर आपके फोन में तीन चार जीमेल हैं और उसमें से एक जीमेल या दो जीमेल को अपने फोन से आप हटाना चाहते हैं, यानी कि लॉग आउट करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे। दोस्तों मैं सिर्फ phone se Logout करने के लिए बता रहा हूं, डिलीट करने के लिए नहीं, परमानेंटली डिलीट करने के लिए नहीं कह रहा हूं। जैसे कि हमारे फोन में तीन चार पांच कोई कोई दस दस जीमेल क्या करते हैं कि लॉगिन कर लेते हैं, अब उनको जीमेल को अपने फोन से डिलीट करना आता ही नहीं है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बताएंगे कि अगर आप अपने फोन से किसी भी जीमेल को लॉग आउट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो दोस्तों यह वीडियो उनके लिए बहुत हेल्पफुल है जिन भाइयों को यह काम नहीं करना आता है। तो दोस्तों अगर आपको भी अपने phone se gmail को लॉग आउट करना है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और हमारे वीडियो से कुछ सीखने को मिलेगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके फोन के अंदर में मल्टीपल जीमेल अकाउंट है, उनमें से एक दो तीन कोई भी आप डिलीट करना चाहते हैं यानी कि लॉग आउट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसके लिए दोस्तों आपको अपने जो फोन की मेन सेटिंग है उस मेन सेटिंग पर जाना है। मेन सेटिंग पर जब जाएंगे सेटिंग कुछ इस प्रकार से आएगी। इस तरीके से स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर जब जाएंगे आपके फोन में यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी जिसका नाम है अकाउंट्स एंड सिंक। हर फोन के अंदर में यह जो सेटिंग है जरूर दिखाई देगा, अकाउंट एंड सिंक। आपको इस अकाउंट एंड सिंक सेटिंग पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही इसके ऊपर में आप क्लिक करेंगे ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे गूगल की सर्विस आएगी, बस इस गूगल पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही इस गूगल पे क्लिक करेंगे आपके वह सारे जीमेल आ जाएंगे। इनमें से अगर किसी एक जीमेल को आपको रिमूव करना है उस जीमेल पे आपको टैप करना है। दोस्तों जब उस जीमेल पे आप टैप करेंगे आपका जीमेल इस तरीके से आ जाएगा। अगर इसको आप अपने फोन से रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर मोर का ऑप्शन नीचे खुलेगा, इस मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सिंक now का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर रिमूव अकाउंट का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से सिंपली आपको रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना है। रिमूव अकाउंट पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पर रिमूव अकाउंट का ऑप्शन आएगा, बस इसके ऊपर में टैप कर देना है। जब इसके ऊपर में टैप कर देंगे तो पहले यहाँ पर तीन जीमेल था, एक जीमेल हमारे phone se रिमूव हो गया है। यह दोस्तों परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ है, सिर्फ हमारे phone se logout हो चुका है। तो आप बहुत ही आसानी से इस तरीके से अगर आपके फोन में मल्टीपल Gmail account है तो अपने phone se logout कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में हम आप लोगों को यही बता रहे थे कि अपने फोन से एक या दो Gmail account को कैसे डिलीट करें। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा तो प्लीज यार video को लाइक कर कर जाइएगा और इस तरीके के वीडियो देखने के लिए, टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।